नमस्ते दोस्तों, हमारे चाल में आपका स्वागत है, आज हम लेह लद्दाक और कारगिल सेर के दुस्वे दिन के बारे में विस्तार से जानेंगे. आज का दिन बहुत ही बहतरीन होने वाला है, आपसे निवेदन है कि आप यह विडियो अंत तक देखिए, लेह लद्दाक और कारगिल की खोज परिचे एक राजसी घाटियों के बीच एक आध्यात्मिक यात्रा है, जैसे ही लेह लद्दाक के लुभावने परिद्रिश्यों पर सूरज उगाया, मैं और मेरे दोस्ते इस रहसे मयक्षेत्र के छिपे हुए रतनों को उजागर करने के लिए उत्सुक होकर एक रोमांचक साहसिक यात्रा पर निकल पड़े। अपने दोरे के पहले दिन हमने लेह शेहर को देखा और आप दूस्वे दिन हम बस द्वार ले से कारगिल तक के सुरम्यों और सासी मार्क को पार करने के लिए निकले। इस रोमांचकारी यात्रा पर हमारा पहला पड़ा पूजे गुरुद्वारा था जहां इतिहास और आध्यात्मिक्ता का मिलन हुआ। अमले धरमा चे प्राशार करने चाथी या प्रन्ताद आलते जेवर इस ते याज़ टिकाने थाम लेकाने हुआ। वरती दिश्टे का दिखना कि थे एक सैजितन आप शेहाई एक दकार आध्यात्या करते हैं। पर त्यानी तिकडने कासा मोठा दगडे तो गुरुनान करना इत्व फेक्षु न मारत। तो दगड तेन नखाई लागना नाए तेन छा मागे यों ठामना तेजा पोजीशें में बस लेए ना तीठ पोजीशें आपता आपके लात्म देपाई लगेए। गुरुद्वारा श्री पत्थर साहीब देवीन हस्तक शेप की एक कहानी कारगिल की सडख पर हमारा पहला पड़ाव एतिहास इग गुरुद्वारा श्री पत्थर साहीब था जो लेख शेत्र में अत्यदिक महत्वकस्थान है किंवधन्ती है कि जब सिक्ध धर्म के संस्थापक गुरु नानक अपने धर्म की शिक्षाओं का प्रचार करने के लिए यहां पहुँचे तो एक दुष्ट शैतान ने उन पर पत्थर फिकने का प्रयास किया हाला कि चमतकारिक रूप से पत्थर अपना निशान चूप गया और पूजे गुरु को कोई नुकसान नहीं पहुँचाया इस दैविय या हस्तक्षेप की स्मृति में गुरु नानक ने इसी स्थान पर एक मंदिर की स्थापना की तो यह वही गुरुद्वारा है उस स्थान की आध्यात्मिक आभा को देखना और उसके एतिहासिक इतिहास के बारे में सीखना हमारे लिए यही एक गहरा अनुभव था सिंधू और जस्प्रा नदियों का संगम एक प्रकृति का चमतकार कारगिल की और अपनी यात्रा जारी रखते हुए जब हमने सिंधू और जस्प्रा नदियों का असली संगम देखा तो हम आश्चरे चकित हो गए धाटी के बीच स्थित ये प्राकृतिक चमतकार एक अद्बुद द्रिश्य प्रस्तुत करता है इन दो शक्तिशाली नदियों के विलये ने हमारे दिवाग पर एक अमिक चाप छोड़ी जो प्रकृतिकी विस्मयकारी भव्यता की याद दिलाती है इस रास्ते पर शुष्ट परिद्रश्य में वनस्पती का कोई नामो निशान नहीं था जो तेज बहती नदियों के साथ एक मनमुवक विरोधाभास प्रस्तुत करता था द्रास एक भारतिय सैनिकों की बहादुरी का याद में बनाया गया समारक है बहादुरी को एक श्रद्धान जली देने के लिए हम गये इसके बाद हमने द्रास में एक मार्मिक पड़ाव डाला जो कि 1999 की कारगिल युद्ध के दोरान अपने महत्व के लिए जाना जाने वाला शहर है समय की कसोटी पर खरा उतरते हुए कारगिल युद्ध समारक उन बहादुर सैनिकों को सच्ची श्रद्धान जली देता है जिन्होंने देश की रक्षा में अपने प्रानों की आहूती दे दी जैसे ही हम समारक और युद्ध भूमी से गुजरे हम अद्वितिय साहस और वीर्ता का प्रदर्शन करने वाले नायकों के प्रती सम्मान व्यक्त करते हुए भावनाव से अभिभूत हो गए कारगिल युद्ध जिसे कारगिल संधर्ष के रूप में भी जाना जाता है भारत और पाकिस्तान के बीच मई से जुलाई 1999 तक जम्मू और कश्मीर के कारगिल जिले के साथ साथ नियंतरन रेखा एलो सीक के साथ अन्यक्षेत्रों में हुआ था भारत में इसे ओपरेशन विजय कहा जाता है जो भारतिय सेन्य ओपरेशन का कोडनेम है भारतिय वायू सेना ने नियंतरन रेखा पर खाली भारतिय चोक्यों से पाकिस्तानी सेना और अर्धसैनिक बलों को हटाने के लिए ओपरेशन सफेद सागर ओपरेशन सागर वाइट शाबदिक रूप से वाइट सीक में भारतिय सेना के साथ सहयोग किया अब भारतिय नियुक्त विए पजिए हैं सेना के साथ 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 सब्सक्राइज परेशन से हां सेना के साथ पाकिस्तानी साथ यहां को भारतियों अधून आपन वर्पिताउं प्रेच्चे ची पुप्टो केला आणि हाव वीजय आपकेला साकर दला आता याच वर्षी आपना कारगील वीजय थी वागाद पणना सव वर्षी तो पंचु सव वर्षी तरह ये अपन पातो ही त्या काड़ात नवगेन नौ साल ची सगर पर दला आपन दला ची ती बोग पर्षी तो अनि हे समोर दिस्ते नहें मिग 21 या कारगील वीजय जननी चांगले भूमी का बजावली तो ते विक्रम बातरा मनोच पांडे सावरब कालिया सगे वीर जावानां चे इता पोर्टो आपकेला नंतर इता वर्टा रियम्बरंस ते नहीं पर दिस्ते गथी ते ठीका नी पोटो जो गेरे ते चा आच पोटोग्राफी वीडियोग्राफी आला होसाई ती पाहिची समोर गेला ना इता आपने आट मेंट चा वीडियो दाको जेता शेवट चा पोईंट या जाला या ज़िका नी जाला एच ना वे थ्री सब्सक्राफ लेन ये जवड़े सेहीद जलेना जवड़े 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 कहा चा ना सेहीड़े लेले जो अ संख रखियोग जारी कि आपके खेला प्रफर आपकर क्राई आपका जारा प्लाओ के अज़ा में कानी तो आफ अज़ा निस को अज़ा है भारतातिल प्रसिद्ध परेटन ठीकाणी जाने साथी श्री समर्थ नाना टूर्सव ट्रैंग्वल सा सासवडला संपरक करा मोबाईल नंबर 9730445409 लेह लद्दाख और कारगिल ने खुली बाहों से हमारा स्वागत किया एक सम्रिधर अनुभव प्रदान किया जो महज यात्रा से परे था जिससे हमारे देश के भीतर मौजूद सुंदर्ता के प्रतीकृत गिता और विस्मय की गहरी भावना पैदा हुई जैसे ही हम इस रहस्य मयक्शेत्र को अलविदा कहते हैं अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद